अगर आप लोगों ने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें, क्योंकि आपके काम के वीडियो आते रहेंगे इस पर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल har din technical पर। और आज हम लोग बात करेंगे कि अगर आपके पास बावन सौ board है या फिर तीस पचपन है, दोनों में से कोई board है, तो उस पर आप स्पीकर यूज़ करते हैं तो आपको Series connection में यूज़ करना चाहिए या फिर ये parallel connection में यूज़ करना चाहिए, किस तरह से यूज़ करना चाहिए, उसी टॉपिक पे हम बात करेंगे। तो यहाँ आपको दो connection दिखाए गए हैं, ये एक पहले वाला Series है और दूसरे वाला parallel connection जिसे कहते हैं। Parallel में क्या होता है कि एक के साथ दूसरा स्पीकर जोड़ा जाता है उन्हीं तारों के साथ, और Series में क्या होता है कि एक स्पीकर जुड़ेगा, उसके बाद से वहाँ से तार निकलेगा, दूसरे में जाएगा, और जो यहाँ से जो तार निकलेगा लास्ट में वो माइनस वाला यहाँ आ जाएगा। एक्चुअली इन दोनों स्पीकर के प्लस माइनस आपस में जुड़े होते हैं। तो ये बात हो गई यहाँ पे। तो आगे देख लेते हैं एक बार। तो यहाँ मान लीजिए आपके पास स्पीकर है पचास वॉट का, फोर ओम इम्पीडेंस है जिसका, ठीक है। तो ये बात हो गई। तो स्पीकर आपके पास मान लीजिए दो हैं, चार हैं या छः आठ जो भी हैं, तो आप कैसे जोड़ सकते हैं उन्हें, तो वो देख लेते हैं। यहाँ हमारे पास एक board है <clears throat> बावन सौ board, उन्नीस तैंतालीस बावन सौ। तो इसकी स्पेसिफिकेशन देख लेते हैं पहले एक बार कि ये board किस तरह का है। तो पावर सप्लाई की बात करें तो आपको पता ही है कि इसमें डुअल पावर सप्लाई चलती है, वो ही बताएंगे। पर चैनल जो आपको आउटपुट मिलती है वो हंड्रेड वॉट मिलती है एक चैनल से। दोनों चैनल की बात करें तो 200 वॉट में मिलती है स्टीरियो मोड में। स्टीरियो मतलब इधर से सौ वॉट और सौ वॉट इस तरफ से मिलेगी। आगे देखें तो टोटल board आउटपुट की 200 वॉट निकलती है, क्योंकि 100 वॉट ये आउट देता है और 100 इस तरफ आउट मिलता है, ठीक है। तो ये ओवरव्यू आपके पास हो गया है इस board का। transformer जो इसमें लगता है वो तीस जीरो तीस मैक्स लगा सकते हैं, इससे ऊपर जाएंगे तो आपके ट्रांजिस्टर ये हीट होने लगेंगे और जल जाएंगे, ठीक है। तो इस board की तो ये खासियत हो गई। मान लीजिए आप सौ वॉट आउटपुट ये निकालता है, सौ ये निकालता है, दो सौ वॉट है आपके पास टोटल आउटपुट स्टीरियो में, पर आपके पास जो स्पीकर हैं वो फिफ्टी वॉट फोर ओम है, ठीक है। तो हम देख लेते हैं एक बार, यहाँ पहले connection है जो वो Series connection में देखते हैं क्या है, कैसे क्या है, ठीक है। तो ये Series connection हो गया पहले। तो यहाँ वॉट की बात करें हम तो Series में जब connection करते हैं हम तो स्पीकर की स्पेसिफिकेशन मैंने पहले ही बता दी थी, पचास वॉट फोर ओम है ये, ठीक है। तो यहाँ देख लेते हैं एक बार।
तो अगर हम दो स्पीकर जोड़ेंगे तो 50 प्लस 50 वॉट, ठीक है, तो 100 वॉट तो इसके लिए हो गया। लेकिन अब आगे देखते हैं कि इम्पीडेंस, इम्पीडेंस कितना हो जाएगा स्पीकर का। तो ये स्पीकर का इम्पीडेंस टोटल एक स्पीकर का है वो फोर ओम है, तो टोटल इम्पीडेंस कितना हो जाएगा वो देख लेते हैं। फोर प्लस फोर एट ओम हो जाएगा, मतलब कि इसका चार और इसका चार सीरीज में अगर हम करेंगे तो वो दोनों जुड़ जाएंगे, तो चार और चार आठ हो जाएगा, आठ ओम हो जाएगा। तो इससे आपके जो एक लोड होता है तो ओम जितना ज़्यादा बढ़ता जाएगा उतना लोड आपका कम पड़ेगा amplifier पे। तो यहाँ आपका <clears throat> आठ ओम हो जाएगा तो आवाज़ थोड़ी कम हो जाएगी, लेकिन आपका amplifier वो होगा जो गर्म नहीं होगा और सही चलेगा, लेकिन थोड़ी सी आवाज़ की क्वालिटी आपको कम मिलेगी, तो क्योंकि एट ओम हो जाएगा। और ये जो board डिज़ाइन किया गया है फोर ओम के लिए है, तो फोर ओम पे सही आवाज़ आएगी। तो अगर आप यहाँ सीरीज़ में लगाएंगे तो आपका एट ओम हो ही जाएगा, तो इससे कोई कम नहीं कर सकते आप इसे। या फिर आप ऐसे करें कि कर सकते हैं कम कि सीरीज़ में इस तरह से लगाएं दो और इसके सीरीज़ में एक और दो लगाएं तो आपका हो जाएगा फोर ओम, फोर ओम हो जाएगा। लेकिन उसके लिए आपको 200 वॉट का आउटपुट एक चैनल से चाहिए होगा, आपके चार ट्रांजिस्टर एक ही चैनल पे लगे होने चाहिए, तब आप यूज़ कर सकते हैं उसे यहाँ पे, ठीक है। आगे देखते हैं, आगे वाला है तो उसमें connection है आपके parallel connection, ठीक है। parallel में जैसे बताया है कि रेड का रेड पे जुड़ेगा, उसी में से निकलेगा दूसरे स्पीकर पे चला जाएगा, ठीक है। ब्लैक का ब्लैक पे लगेगा, उसी में से तार निकलेगा और फिर इसके वाले ब्लैक पे चला जाएगा माइनस पे, ठीक है। तो यहाँ देख लेते हैं पचास प्लस पचास वॉट, तो इसका पचास जोड़ा जाएगा, इसका भी पचास जोड़ा जाएगा, यानी हंड्रेड वॉट तो हो जाएगा। यानी कि board के हिसाब से ये हंड्रेड वॉट निकाल रहा है, board हंड्रेड निकालता है हमारा, और हंड्रेड ही यहाँ टोटल स्पीकर का बन रहा है, ठीक है। तो आगे ओम देखते हैं, क्योंकि फोर ओम का स्पीकर है एक, तो दोनों अगर देखें तो कितना टोटल इम्पीडेंस होगा इनका parallel में। तो parallel में क्या होता है कि जो नंबर ऑफ स्पीकर होते हैं उससे आपको डिवाइड करना होता है। तो यहाँ फोर ओम का एक स्पीकर है और दो स्पीकर लगे हुए हैं, तो ये टोटल टू ओम हो जाएगा। टू ओम का इस पे जो आपका लोड होगा वो टू ओम का हो जाएगा यहाँ पे। इस केस में क्या होगा कि आपका जो ट्रांजिस्टर होंगे वो ज़्यादा हीट होंगे, क्योंकि ये फोर ओम के लिए डिज़ाइन किया गया board है। अगर टू ओम पे आप इसे चलाएंगे तो इस पर लोड ज़्यादा पड़ेगा, लोड ज़्यादा पड़ेगा तो आपका ट्रांजिस्टर हीट हो जाएंगे और वो जलने के चांस ज़्यादा रहेंगे। तो इस केस में आप parallel में लगाएं तो आप क्या करें कि यहाँ एट ओम का एक स्पीकर लगाएं, यहाँ एट ओम का लगाएं, दोनों एट एट ओम के आप स्पीकर लें ठीक है, यहाँ एट ओम के स्पीकर लें आप तो यहाँ एट और एट जब हो जाएगा तो एट को डिवाइड करेंगे हम टू से तो फोर ओम आ जाएगा। उस टाइम पे आप अच्छे से चला सकते हैं, आपका ये भी ख़राब नहीं होगा और स्पीकर भी नहीं ख़राब होंगे। तो ये था आपको बताया कि Series connection जो होते हैं और parallel होते हैं, उनमें स्पीकर को कैसे कैलकुलेट करते हैं, किस तरह का आपको connection करना चाहिए। तो ये उम्मीद करते हैं कि आपको सही समझ आ गया होगा amplifier से connection kaise kare series या parallel. तो अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कमेंट ज़रूर करें। उम्मीद करते हैं कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं किसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।